सब्सक्राइब कीजिए Matty's English चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। फ्रेंड्स, डेली लाइफ में से बहुत सारे सेंटेंसेस बोलते हैं, जैसे कि मेरा ड्राइविंग लाइसेंस अगले महीने ख़त्म हो रहा है, यूक्रेन में हुए अचानक युद्ध से होटलों के कमरे ख़त्म हो रहे हैं, उसके पास बहाने ख़त्म हो गए जब मम्मी ने उसे रंगे हाथ पकड़ा, कोविड के दौरान बहुत से लोगों का राशन ख़त्म हो गया, मेरे पास कैश ख़त्म हो गया, तुम्हारा समय ख़त्म हो रहा है। ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस आप डेली लाइफ में बोलते हैं। आइए देखते हैं english में किस तरह से बनाया जाता है। So friends, my name is Matty, you are watching Matty's English, so let's start. So friends, ऐसे सेंटेंसेस तो बनाने के लिए english में हम end, dry, exhaust, finish, go ऐसे वर्ड्स का यूज़ नहीं करते हैं। इन सेंटेंसेस बनाने के लिए english में यूज़ किया जाता है रन आउट ऑफ के यूज़ का। रन आउट ऑफ के यूज़ से हम इन सेंटेंसेस को english में बनाते हैं। आप में से बहुत सारे लोगों को इसका यूज़ पता होगा, लेकिन सेंटेंसेस किस तरह से बनाने हैं आज मैं आपको वो समझाने वाला हूँ। आइए देखते हैं सबसे पहला सेंटेंस, तुम्हारा समय खत्म हो रहा है। इसे बनाने के दो तरीके। पहला तरीका, you are running out of time, मतलब कि तुम्हारा समय खत्म हो रहा है। दूसरा, your time is running out, तुम्हारा समय खत्म हो रहा है। Your time is running out. तो आप दोनों ही तरह से इसे कह सकते हैं, your time is running out या फिर you are running out of time. दूसरा सेंटेंस, मेरा ड्राइविंग लाइसेंस अगले महीने खत्म हो रहा है, मुझे इसे रिन्यू करवाना होगा। My driving licence runs out next month, I must get it renewed. My driving licence runs out next month, I must get it renewed. मतलब कि मुझे इसे रिन्यू करवाना होगा। I must get it renewed, क्योंकि इस चीज़ के पैसे लगेंगे, इसलिए यहाँ पर गेट का यूज़ किया गया है। जैसे कि मैं तुम्हारा एडमिशन करवा दूंगा, I will get your admission done. Admission कराने के पैसे लगते हैं, इसलिए गेट का यूज़ किया गया है। अगर आपने मेरा गेट वाला वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगी, किस तरह से मैक और गेट का यूज़ हम english में करते हैं। दोनों का ही मतलब होता है करवाना। तो वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। देखते हैं अगला सेंटेंस, यूक्रेन में हुए अचानक युद्ध से होटलों के कमरे खत्म हो रहे हैं। अब अचानक युद्ध हुआ है तो लोग वहां से पलायन कर रहे हैं, एस्केप कर रहे हैं, तो वहां से लोग जाएंगे कहाँ पे? लोग जाएंगे अपार्टमेंट्स में या फिर होटल्स में, तो वहां के कमरे जो है वो खत्म हो जाएंगे। तो यूक्रेन में हुए अचानक युद्ध से होटलों के कमरे खत्म हो रहे हैं। Due to the sudden war in Ukraine, hotels are running out of rooms. Due to the sudden war in Ukraine, hotels are running out of rooms.
उसके पास बहाने खत्म हो गए जब मम्मी ने उसे रंगे हाथ पकड़ा। He ran out of excuses when his mother caught him red handed. He ran out of excuses when his mother caught him red handed. मतलब कि उसके पास बहाने खत्म हो गए, बहाने बचे ही नहीं जब मम्मी ने उसे रंगे हाथ पकड़ा। मेरा डीजल खत्म हो गया। I ran out of diesel. I ran out of diesel. इसी तरह से मेरे पैसे खत्म हो गए। आप ट्राई कीजिए। मेरे पैसे खत्म हो गए। I ran out of money. I ran out of money. इसी तरह से मेरे पास कैश खत्म हो गया। I ran out of cash. I ran out of cash. मेरे पास कैश खत्म हो गया। कोविड के दौरान बहुत से लोगों का राशन खत्म हो गया। Many people ran out of ration during the COVID. Many people ran out of ration during the COVID. COVID के दौरान बहुत से लोगों का राशन खत्म हो गया। अगर कोई आपसे क्वेश्चन पूछता है जैसे कि क्या आपके पास एक्स्ट्रा रूम है, तो आप इसका आंसर किस तरह से करेंगे? अगर आपको कहना हो नहीं खत्म हो गए हैं तो किस तरह से आप उसे कहेंगे? तो सामने वाला अगर आपसे पूछता है कि आपके पास एक्स्ट्रा रूम है, do you have extra room, तो आप कह सकते हैं sorry I have run out, मतलब कि मेरे पास खत्म हो चुके हैं। Sorry I have run out. इसी तरह से क्या आपके पास एक्स्ट्रा पेन है, do you have extra pen, sorry I have run out. Sorry I have run out मतलब कि मेरे पास सिर्फ यही एक पेन था, बाकी पेन्स खत्म हो चुके हैं। Sorry I have run out. क्या आपके पास में एक और लिफाफा है, do you have extra envelope, sorry I have run out. मेरे पास यही एक था और ये भी अब जा रहा है। तो फ्रेंड्स कैसे लगी वीडियो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो उसे एक लाइक जरूर कीजिएगा। हमेशा की तरह इस बार भी कहूंगा कि अगर आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो अपने फ्रेंड्स के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा। व्हाट्सअप, फेसबुक जहां आपका मन करे, लेकिन उन तक ये वीडियो जरूर पहुंचाइएगा ताकि उन्हें भी सेंटेंसेस सीखने का मौका मिले। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।